Hello friends, तो जैसा मैंने अपने पिछले वीडियो में डिसकस किया था कि बेटनोवेट या इस तरीके के जो स्टेरोइड्स होते हैं, क्रीम्स ये आपके स्कीम पर क्या डैमेज करते हैं, आज के वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे तो जब भी आप ये स्टेरोइड लगाते हैं, तो इन्फलमेशन कम होने से कोई भी पिगमेंटेशन कम हो जाता है, रंग गोरा हो जाता है जब आप इसे छोड़ेंगे, तो आप देखेंगे कि आपकी स्कीन डाक हो गई है, जो भी मिलाजमा या पिगमेंटेशन आपको था, वो और ज़्यादा खराब दिख रहा है, और ज़्यादा काला हो गया है आपके चेहरे पर दूसरी जो प्राबलम आती है, वो होते हैं रिंकल्स, जो लोग लगातार यूज़ करते जाते हैं, उनकी स्कीन में प्रीमेचयर रिंकल्स बन जाते हैं, उनकी स्कीन काफी साधा डैमेज दिखती है तीसरा एक और problem आता है कि hair की growth हा जाती है steroid application के वज़े से facial hair, females में खास तोर से बहुत जादा खराब लगता है इसके अलावा आपकी skin sensitive हो जाती है जब भी आप कोई भी cosmetic product यूज़ करेंगे तो आपको जलन हो सकती है, burning हो सकती है वो चीज़ें जो आप ordinaryly पहले use करते थे उनसे भी आपको problems आनी शुरू हो जाती है इसके अलावा आपकी skin red होने लगती है उसमें itching होती है, वो dry हो जाती है कोई भी season के जो variation होते हैं आपकी skin उतने अच्छे तरीके से उनको tolerate नहीं कर पाती इसके अलावा आपके चेहरे पर दाने आ सकते हैं जिनको acne form eruptions बोलते हैं जो कि काफी ज्यादा खराब दिखते हैं तो ये सारी problems आपके चेहरे पर आप महसूस कर सकते हैं जब भी आप steroid लगाएंगे तो ये थोड़ा सा कम हो जाएगा छोड़ते ही फिर हो जाएगा तो इसका इलाज steroid लगाते रहना नहीं है तो क्या है इसका इलाज ये हम अपने subsequent वीडियो में बात करेंगे और क्या important होता है क्या key factors हैं जो इस इलाज में आपकी मदद करने वाले हैं तो मेरी सला यही रहेगी कि आप अपने आप से कभी भी इस तरीके की दवाएं बिल्कुल यूज ना करें आपकी family में या आपके friends में अगर कोई ये यूज कर रहा है या वो लोग जिन्होंने आपको ये दवाएं सजेस्ट की आप उनसे वीडियो ज़रूर शेयर कीजेगा इस तरीके के और वीडियो और जनकारी के लिए आप follow करें हमारे चैनल को और जरूर लाइक करें तो बहुत अच्छे से अपनी स्किन का ध्यान रखें Thank you, love yourself, stay blessed